साथियों को बहुत बहुत नमस्कार एवं धन्यवाद। मैं आपका अपना चहेता Rameshwar Pandey AG student channel की तरफ से आप सभी लोगों का दोबारा हार्दिक एवं स्वागत अभिनंदन करता हूँ, क्योंकि आप सभी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं। आज हम बहुत रोचक विषय लेकर आए हैं, ये प्याज है हमारा, ओनियन, और इसमें हम जानने का प्रयास करेंगे कि एग्रीकल्चर छात्र और यहाँ हमारे जो किसान होते हैं, दोनों के काम करने में अंतर होता है। कृषि छात्र जो है वो जानता है पहले कि हम जिसको जिससे बात करने जा रहे हैं वो है क्या, ठीक, कुल उसका ओरिजिन प्लेस, क्रोमोसोम नंबर, सारी चीज़ें साइंटिफिक नेम से लेके लेके बहुत विविध प्रोसेस हैं जिनको हम जानने का प्रयास करते हैं। आइए हम आज आपको मतलब कि पॉइंट बाय पॉइंट सारी चीज़ें रखते हैं, ऑन फील्ड में ही रखते हैं। और ये आप जो फील्ड देख रहे हैं ये हार्वेस्टिंग टाइम का फील्ड है, जो बहुत ही इमेजिन करने वाली बात है, क्योंकि इस समय जो मंथ चल रहा है वो चल रहा है आपका अप्रैल का, और मई जून में एक हार्वेस्टिंग होनी है और बिल्कुल नज़दीक का मौसम है। अगर हम बात करें प्याज की तो प्याज का साइंटिफिक नेम एलम सिपा होता है, ठीक, और इसकी जो फैमिली है वो एलिएसी होती है। इसका जो क्रोमोसोम नंबर है वो सिक्सटीन मतलब सोलह। कॉमन नेम की अगर बात करते हैं तो कांदा बोलते हैं कुछ जगह, कॉमन नेम में तो लोग यहाँ नॉर्मली प्याज ही बोलते हैं। और अगर इसका ओरिजिन प्लेस की अगर हम बात करते हैं तो ओरिजिन प्लेस में Central Asia and South Asia इसका जो है बेसिकली ओरिजिन प्लेस बोला जाता है। और अगर हम क्लाइमेट की बात करें तो ये बारिश में तो होती ही नहीं है, जहाँ रेनी क्षेत्र है, रेनफॉल हो रहा है, आप वहाँ नहीं लगा सकते। हाँ, इसको टेम्परेचर अगर बात करें तो टेम्परेचर के मामले में ये आपके 15 से 21 सेल्सियस का इनको टेम्परेचर चाहिए हर हाल में, अगर मिलता रहेगा तो ये डेवलप करते हैं। उसके अलावा अगर हम इनकी बात करें, इनको मिट्टी कैसे चाहिए, तो इनको एसिडिक मिट्टी चाहिए, इनको सैंडी स्लोम चाहिए, क्ले स्लोम चाहिए, ठीक। और इनका जो पीएच है, जैसे मैंने आपने आपको एसिडिक बताया तो पाँच दशमलव आठ से लेके और आठ पीएच तक होना चाहिए, तो पाँच दशमलव आठ मतलब एसिडिक में चले जाते हैं और आठ तक सामान्य सॉइल हो जाती है। और हम देखिए कोई भी चीज़ अगर हम आपको बता रहे हैं तो एक मेन पर्पज़ ये आ जाता है कि अगर वो दिख ना रहा हो तो दिक्कत होती है। अगर हम ये क्या बता रहे हैं वो अगर प्लेस ना हो, ब्लैक बोर्ड पर कोई चीज़ लिखी ना जाए तो पढ़ने में मज़ा नहीं आता, ठीक। तो साथियों हम फिर हम आप डिस्कस करते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जो मैंने अभी आपको टेक्स्ट देखी आपने, तो इसमें हमने कैटेगराइज बड़े अच्छे तरीके से किया है, अधिकतर किताबों में मिलेगा भी नहीं। इसमें सीजन के अकॉर्डिंग अगर हम सीजन की बात करें तो हमारे इंडिया में ऑलमोस्ट तीन सीजन है, पर प्याज हमारी दो सीजन में होती है, रबी और खरीफ। खरीफ की बात करें तो खरीफ आपका सीजन देख रहे हैं कि मई जून। अगर खरीफ में अगर हमको बुआई करनी है तो मई जून में हमको सोविंग के लिए उनकी क्या करनी पड़ेगी, बेड तैयार, बेड बेहन तैयार करना पड़ेगा। अगर ग्रामीण भाषा में कहा जाए तो बेहन तैयार करना पड़ेगा। जब बेहन तैयार हो जाएगा तो बोने का समय हमारा वही जुलाई अगस्त, हम जुलाई अगस्त में बड़े प्यार से लगाएंगे। और लगाने के बाद हार्वेस्टिंग जस्ट उसके कितने दिन बाद, डेढ़ सौ, एक सौ चालीस से डेढ़ सौ दिन बाद, तो लमसम वो जो एरिया है वो नवंबर से आपका दिसंबर तक का टाइम आ जाता है, ठीक? और उसके बाद अगर रबी की बात करें तो अक्टूबर टू नवंबर में हम उसको मतलब सोइंग करेंगे मतलब कि स्टार्टिंग फॉर ट्रांसप्लांटिंग हम सीडलिंग स्टार्ट करेंगे, बेहन डालेंगे। दिसंबर और जनवरी में उसको ट्रांसप्लांट कर देंगे, धान की तरह एक एक करके लगा देंगे। पर इसका प्रोसीजर कुछ अलग है, बताएँगे आगे। इसमें मई, जून में हम इसको क्या कर लेंगे, हार्वेस्ट कर लेंगे। जो आप जिस फ़ील्ड में खड़े हैं, वो अक्टूबर, नवंबर वाला है, ठीक? अक्टूबर, नवंबर से इसकी प्रक्रिया चालू हुई है और मई, जून में ये हार्वेस्ट हो जाएगा। बड़ी अच्छी प्याज यहाँ पर निकलने वाली है। और आपको सही चीज़ें बताते हैं कि इसमें ये सॉविंग प्रोसेस, भाई हम काम करें कैसे? सारी चीज़ें आ गई, हमने सारी चीज़ बता दी, पर हम स्टार्ट कैसे करें? तो सबसे बड़ा प्रोसीजर आता है सॉविंग, मतलब कि हम बीज से ट्रांसप्लांटिंग के लिए पौध कैसे तैयार करें। तो इस पौध के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि अगर आपको एक हेक्टेयर में काम करना है तो आपको 50 मतलब कि 50 के के नंबर में आपको बेड बनानी पड़ेगी। एक बेड का साइज़ क्या होगा? एक बेड का साइज़ आपका वही तीन बाई ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन मीटर होगा, ठीक? लंबे होंगे सभी बेड। और इसमें बेड में क्या है कि अगर हम बात करते हैं प्याज हुई और जितनी भी आपकी रूट क्रॉप हुई, क्योंकि बेसिकली सॉइल से कनेक्टेड रहती हैं, तो इसमें बीजोपचार होना ज़रूरी है। भूमि उपचार नहीं हो पा रहा तो बीजोपचार किया जाए, ठीक? तो ट्रीटमेंट फॉर सीड, तो इसके लिए हम कैप्टन यूज करते हैं और ये चार से पाँच ग्राम पर स्क्वायर मीटर के अकॉर्डिंग। तो इसमें आप सीड उपचार भी कर सकते हैं सीधा। और इसमें बात करें तो एफआईएम, अगर हम कहीं बेहन डाल रहे हैं तो अगर हम उसको तैयार कर रहे हैं तो कम से कम वहाँ उस मृदा में इतनी शक्ति हो कि वो जल्दी से जर्मिनेट हो जाए। और जो जर्मिनेट हो हमारा न्यू प्लांट, छोटा प्लांट, वो कम से कम इतना पावरफुल हो कि आने वाले टाइम में एक हमको अच्छा प्रोडक्शन दे सके। इसलिए हमको पंद्रह से बीस किलो एफआईएम भी, मतलब एफआईएम मतलब गोबर की खाद भी देना ज़रूरी हो जाता है। ट्रांसप्लांटिंग के लिए बात करते हैं। ट्रांसप्लांटिंग में क्या है आपका छः से सात वीक, छः से सात वीक आप समझ रहे हैं डेढ़ महीने समथिंग, डेढ़ महीने तक के आपकी पुरानी सीडलिंग होनी चाहिए। धान में चौदह दिन की होती है, बट यहाँ डेढ़ महीने की होती है, ठीक। अब बात करते हैं जैसे धान में हमको सीडलिंग को निकालने के लिए क्या करते हैं हम, वहाँ पहले हम बेहन में पानी भरते हैं तब उखाड़ते हैं, जिससे उनकी जो है रूट ना डिस्टर्ब हो। ऐसे यहाँ भी हम चार, तीन से चार घंटे पहले जो है पानी भर देंगे उस फील्ड में और उसके बाद तब हम उसको उखाड़ेंगे, जिससे हमारी क्या ना हो, उसकी जड़ें नुकसान ना हो, ठीक। आप समझ रहे होंगे और इसको बड़े अच्छे तरीके से कॉपी पेन हो तो आप लिखते रहिए और एंजॉयमेंट के साथ सुनिए काफ़ी अंत तक। और इसमें आप बात करते हैं एब्रोचुएशन सॉल्यूशन भी मिलाते हैं टू के जी पर लीटर के हिसाब से, उसमें सिंक कर देंगे। किसको? जो हमने बेहन निकाला, हमने वहाँ क्या किया था पहले बीजोपचार किया था। बीजोपचार के बाद अब जो सीडलिंग है उसका भी उपचार करेंगे, जिससे क्योंकि वो पानी से आएगा, इन्फेक्टेड रहेगा तो फंगस लग सकता है, ठीक। आपने फंगस का नाम सुना होगा, ठीक। तो उसमें इफ़ेक्ट हो सकता है। अब लगाने का टाइम तो भाई हर सभी के लिए, चाहे आप बीज लगा रहे हो, चाहे आप सीडलिंग कर रहे हो, शाम के समय इवनिंग टाइम चार से छः के बजे के बीच में ही करें, अन्य समय न करें क्योंकि प्रोबेबिलिटी घट जाती है, ठीक। अगर हम बात करें स्पेसिंग की, कितना डिस्टेंस रखा जाए लगाते समय, तो आई फ़ील्ड पर दोबारा नज़र डालते हैं। देखिए स्पेसिंग इसका, स्पेसिंग में इसमें देखिए आप देखेंगे कि 15 सेंटीमीटर इंटू सेवन पॉइंट फाइव इतना गैपिंग होना चाहिए। इसमें गैपिंग आपको दिखाई दे रहा होगा, कहीं नहीं है तो वो लगा दिया गया था, वो जल बहाव की वजह से वो एकजुट हो गए। ये इंसिडेंट है, हो जाता है, पर इससे ये है कि होना मानक के अनुकूल ही होना चाहिए। आप उसको दिखाइए जो साइड में प्लांट है, देखिए बराबर गैप है, देखिए कुछ वहाँ प्लांट हट गए हैं, ठीक। वो ज़्यादा इसलिए लगाए जाते हैं कि अगर वो नष्ट हो जाएं तो हमारे पास जो है उत्पादन कम ना पड़े, ठीक। अब आते हैं दोबारा मैन्योर और फर्टिलाइज़र पर। मैन्योर और फर्टिलाइज़र की बात करें तो एफ I am गोबर की खाद हमको डालना ही डालना है, 300 कुंटल डलती है सामान्य तौर पर, इसमें भी डलेगी। उसके बाद नाइट्रोजन आपका 80 से और कितना 125 केजी पड़ेगी, ठीक। अब नाइट्रोजन को कैसे डालेंगे अभी हम ये भी बताएंगे, ठीक। आपका पोटेशियम बात करते हैं, पोटेशियम आपका जो है वो S two P sorry P two O five complex form आता है। पोटेशियम आप सीधा बोलेंगे तो नहीं डाला जाता, एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म आता है उसके अकॉर्डिंग डलेगा। तो 50 से 75 केजी पर हेक्टेयर पड़ेगा। और इसको डालने का जो मेन रीज़न है कि प्याज के जो सल्क हैं वो मोटे हों, ठीक, उनका वजन बढ़े, उनमें सुंदरता है। फिर आपका पोटेशियम हो गया, ये पोटास था आपका। अब पोटेशियम मतलब के के टू ओ मतलब इसमें 80 से 125 के जी, ठीक। फिर इसमें प्याज के अंदर झार रहे, तीखापन रहे, इसलिए हम सल्फर डालते हैं, ठीक। सल्फर के लिए हम 50 के जी सल्फर सल्फर डालेंगे। इसमें जो आपका जो मैंने पोटास बताया, पोटास जब हम लगाएंगे सीडलिंग, जब फील्ड प्रिपरेशन करेंगे तो उसी समय डाल देते हैं, आधा आधा फिर बाद में डालेंगे, ठीक। नाइट्रोजन भी ये भी गैप गैप करके डालते हैं, एक साथ नहीं डालेंगे पूरा, तीन बार में पड़ेगा, ठीक। एफ I am आपका बार बार पड़ता रहेगा। फिर आपका पोटेशियम नाइट्रोजन और इसके साथ मिक्स होकर पड़ता रहेगा। और जब सल्क बन जाए तो उस समय आपका क्या पड़ेगा, आपका सल्फर पड़ेगा, ठीक। इसी तरीके से ये पूरा आप देख लीजिए, मैं आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक। अब हम बात करते हैं इसमें नेक्स्ट प्रोसीजर की। इसमें अगला प्रोसीजर भी हमारा है, क्योंकि हम साथियों फिर आगे जो की अगर प्रक्रिया की हम इसकी बात करते हैं तो सीड रेट हमको ये पता चल गया कि हमने हमको बोना कैसे है, डिस्टेंस कितनी है, तो ये भी पता होना चाहिए कि मेरा कितना खर्च होगा, मैं कितना सीड खरीद के लाऊं। ये थोड़ी कि मैं एक कुंटल लेके आके डाल दूं, नहीं। तो इसमें क्या है कि दो तरीके के प्रोसेस हैं। पहले ट्रांसप्लांटिंग का तरीका है, ठीक। तो ट्रांसप्लांटिंग में आप सीड बेहन से करेंगे। दूसरा आपका बल्ब का तरीका है, आधा प्याज जो है वो उसका सल्क बन जाए और उसको रख लें, फिर लगा दें।
इस तरीके से। तो दोनों ही तरीके से अगर हम काम करना चाहें तो कर सकते हैं। तो अगर हम पहले तरीके की बात करें तो आठ से आठ से दस के जी, ठीक, बल्ब, आठ से दस के जी बल्ब पर हेक्टेयर पड़ेगा, ठीक। और अगर हम दूसरे की बात करें तो दस से बारह बल्ब हज़ार की संख्या में पड़ेंगे पर हेक्टेयर में, ठीक। ये थोड़ा अंतर है। इरिगेशन की बात करें तो गर्मी के समय और ठंडी के समय में अंतर पड़ जाता है, आप भी जानते हैं। जब धूप ज़्यादा निकलेगी तो वाटर का इवेपोरेशन ज़्यादा होगा, जब इवेपोरेशन ज़्यादा होगा तो हमको पानी जो है बहुत जल्दी जल्दी देना पड़ेगा। तो गर्मी की बात आपको छः से सात दिन, ठंडी की बात आप करते हैं डबल कर दीजिए दस से पंद्रह दिन, ठीक। और वीड मैनेजमेंट में, वीड मैनेजमेंट की अगर हम बात करते हैं तो वीड मैनेजमेंट में आप मैकेनिकल प्रोसेस ज़्यादा अपनाइए, जैसे आप वीड निकालिए, क्योंकि निराई गुड़ाई अगर आप इसमें नहीं करते हैं तो इसके सल्क जो हैं उसका आकार नहीं बढ़ता है, ठीक। तो इसलिए केमिकल आप कर सकते हैं, उसमें आपकी इच्छा है पर ज़रूरत नहीं पड़ती है। तब भी हम बता देंगे, जैसे आपके फिजिरो फिजोलोलिन की बात करें तो सेवन पॉइंट फाइव, फिर उसके बाद zero point seven point five one से पर हेक्टेयर में सॉल्यूशन में मिला कर देते हैं। ये सारे प्रोसेस क्या है कि अगर आप देते हैं तो वन वीक तक आपकी ग्रोथ रुक जाती है, ठीक। इसको देने का कोई रीज़न है नहीं। फ्यूरोसिन इसलिए डाला जाता है कि उसमें अगर कोई फंगस लग रहा हो आपके सल्क में तो उसको रोका जा सके, ठीक। ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद अगर हार्वेस्टिंग की बात की जाए तो हार्वेस्टिंग स्टेज में ही आप दिखाइए इनको। अब हार्वेस्टिंग स्टेज में है तो इनकी स्थिति क्या है, वही हमने बताया कि 140 से 150 दिन होना चाहिए। अगर हाइब्रिड वैरायटी है तो 90 से 110 दिन हो जाता है, ठीक। और इसमें क्या है कि स्थिति अगर आप पहचानेंगे कैसे, तो पहचानने की आप दशा हम आपको दिखा दे रहे हैं। जैसे ये स्थिति है, ये पीला पड़ रहा है, पीला पर कभी करली पड़ेगा येलो कलर होके। अगर ऐसा होने लगता है तो ये समझ लीजिए कि हार्वेस्ट करने की हम नज़दीक जा रहे हैं और हम उत्पादन के करीब जा रहे हैं। किसान की जैसा कि आपको हम ये बता रहे हैं कि कोई भी चीज़ अगर हम समझा रहे हैं, अगर आपको दिखाई नहीं देगा, दर्शा दर, वो चीज़ों के दर्श नहीं होंगे तो उसको पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा। तो देखिए जो हमने बताया अब तक उसका ये एक स्क्रीनशॉट हो गया आपके लिए। अगर हम अब बात करते हैं आगे कि हमने पढ़ा बहुत, ठीक, हमने जाना बहुत, अब उसके बाद हम किस वैरायटी को लगाएं कि हमको अब अच्छा उत्पादन मिले। हम ये सारे ऑपरेशन मेहनत से करते हैं, बराबर करते हैं, तो हम अपनी सफलता के नज़दीक जा सकें। तो अगर हम बात करते हैं तो प्याज की जो स्थिति है उसके अकॉर्डिंग ये तीन तरीके के, तीन कलर हैं तो तीन तरीके हुए। सीजन हमने बताए थे स्टार्टिंग में दो हैं, रबी और खरीफ। तो हर वैरायटी दोनों सीजन में तो नहीं, या दोनों सीजन वाली वैरायटी हर जगह नहीं, सबका अपना ऑक्यूपाई स्पेस है, क्षेत्र है। तो इसलिए पहले समझते हैं कि है क्या। अगर हम इसमें तीन कलर की प्याज में आपकी वाइट प्याज होगी, रेड होगी, येलो होगी, ठीक। रेड लोग देखे होंगे, वाइट भी देखे होंगे, येलो शायद ना देखे हों, तो अब उसको ज़रूर खोजिएगा, ठीक। अब हम बात करते हैं वैरायटी में अगर हम रेड कलर की प्याज की, तो आपकी पूसा रेड हुई, अधिकतर घरों में मिलती है, महाराष्ट्र से उत्पादन होता है इसका, हाइल्ड होता है।
और ये रबी सीज़न की है। फिर आपका एन तिरपन, ये आपकी खरीफ और रबी दोनों में उगाई जाती है, ठीक। उसके बाद आपकी पूषा माधवी, यह भी रबी सीज़न की प्याज है और ये सब रेड कलर की हैं, ठीक। और उदयपुर 101, उदयपुर 103, ये दोनों रबी सीज़न की प्याज हैं। और अर्का कल्याणी, कल्याणी हम लोगों का बुक का पब्लिकेशन है, उसी तरीके से अलका कल्याणी भी हमारी खरीफ सीज़न की प्याज है। उसके बाद अगर हम सफ़ेद कलर की, वाइट कलर की प्याज की बात करें तो इसमें उदयपुर 102 जो हमारी खरीफ सीज़न की न होकर रबी सीज़न की प्याज है, ठीक। वहाँ उदयपुर 101, 103 आपकी रबी सीज़न की प्याज थी, ठीक। और रबी सीज़न में ही आपको एक रेड कलर और वाइट कलर में भी 102 है, वहाँ 101। और साथियों इसमें कंफ्यूजिंग पॉइंट हो सकता है आप लोगों के लिए, उदयपुर 101 और 103 जो दो स्पीसीज वेराइटी हैं वो आपको रेड कलर की प्याज देती हैं रबी सीजन में ही। और इसी की दूसरी जो प्याज है रबी सीजन की वो वाइट कलर का प्याज देता है और वो भी रबी सीजन की है, उसका नाम है उदयपुर 102, ठीक। अब हम बात करते हैं भीमा श्वेता, भीमा श्वेता ये आपकी खरीफ सीजन की प्याज है, ये वाइट कलर की प्याज होती है। पंजाब 48 ये भी आपकी जो है रबी की प्याज है, वाइट कलर की। आप येलो प्याज की अगर बात करें तो ये बाहरी प्याज हैं, ये हिली एरियाज में होती हैं, ऊंचे स्थानों पर। तो इसमें आपका अर्ली ग्रेना है, ब्राउन स्पेन है, अर्ली ग्रेना और ब्राउन स्पेन आपकी हो गई। इसी के साथ अगर आपको कोई भी इसमें संदेह होता है, कोई भी चीज़ें नहीं समझ में आती हैं तो कमेंट बॉक्स में आप मिलिए, कमेंट करिए। और बहुत बहुत धन्यवाद आपने मेरा वीडियो अंत तक देखा। इसी के साथ आप लोग लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और मैं आपका साथी Rameshwar Pandey आप लोगों के साथ एजी स्टूडेंट power चैनल की तरफ से हमेशा जुड़ा रहूँगा। धन्यवाद।